हेलो बच्चों, ये जेईई मेन 2023 का क्वेश्चन है ट्वेंटी फिफ्थ जैन शिफ्ट वन का। If P vector if P vector is equal to three i cap plus root three j cap plus two k cap and Q vector is equal to four i cap plus root three j cap plus two point five k cap, then the unit vector in the direction of P cross Q. अब देखिए किसी भी, ये P cross Q है मतलब क्रॉस प्रोडक्ट पूछ रहा है, तो unit vector के लिए है ना, अगर किसी का भी unit vector, जैसे मान लीजिए कोई वेक्टर ए है, तो अगर आपको इसका unit vector चाहिए तो आप क्या लिखते हैं, फॉर्मूला क्या होता है unit vector का, कि A vector divided by magnitude of A vector, है ना, और ये ए कैप लिखते हैं unit vector के लिए, ठीक है। तो अगर मुझे जैसे पी क्रॉस Q है ना, तो मैं एक काम करता हूँ, पी क्रॉस Q को आर वेक्टर मान लेता हूँ, ओके। यहाँ पर पी क्रॉस Q को मैं आर वेक्टर एज्यूम कर लेता हूँ। तो अगर मुझे पी क्रॉस Q का unit vector चाहिए तो मैं क्या लिखूंगा, r cap is equal to r vector divided by magnitude of r लिखूंगा, ओके। तो उसके लिए मुझे लिखना होगा यहाँ पर P vector cross Q vector, ठीक है, divided by magnitude of P cross Q, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग P cross Q लिखें तो P vector cross Q vector is equal to, है ना, अब देखिए यहाँ पर ना डिटर्मिनेंट मेथड लगाना होता है बच्चों, है ना, डिटर्मिनेंट मेथड। डिटर्मिनेंट मेथड में क्या होता है कि आई कैप, जे कैप और के कैप पहले लिखना होता है, ठीक है, फर्स्ट रो में। इसके बाद लिखना होता है जो पहले है, जैसे पहले P है ना, तो P का जो आई जे के का कोफिशिएंट है थ्री रूट थ्री और टू, तो उसको लिखना होता है थ्री रूट थ्री और टू। इसके बाद फिर, अ, Q का लिखना होता है four root three two point five, तो four root three two point five, okay. तो इसमें क्या होता है कि इसमें हम लोग पहले इसको आई मतलब जो भी है ना फर्स्ट वाला जो रो है ना ये वाला, इसको पहले हम लोग कांस्टेंट कर देंगे, इसको कुछ भी नहीं करेंगे, है ना, इसको ऐसे रहने देंगे एज it is, ठीक है। तो पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पर कि आई कैप, तो आई कैप के अलोंग जो भी लाइन है, ये वाला चाहे ये वाला, है ना, इसको छोड़ दीजिए, समझ में आया ना, ये लाइन और ये लाइन को छोड़ दीजिए, ये इसमें कुछ भी नहीं करना। उसके बाद आपको राइट के बॉटम से स्टार्ट करना है और लेफ्ट के मिडल वाले टॉप पे आना है, मतलब यहाँ पर रूट थ्री तक आना है, ओके। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर two point five into root three, फिर इधर से है ना, फिर इधर से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस करके, फॉर्मूला यही होता है माइनस, और ये टू रूट थ्री, ओके। तो यहाँ से आई कैप, फिर जे कैप के लिए यहाँ पर माइनस लगाया जाता है, मतलब मिडिल वाले के लिए माइनस, ठीक है। फिर अब इसको कुछ नहीं करेंगे आप और इसको कुछ नहीं करेंगे, तो ये दो लाइन यहाँ पर बच जाएगा, मतलब कुछ नहीं करना। तो अब two point five into three, three करेंगे तो क्या आएगा, सेवन पॉइंट फाइव आएगा। फिर फोर इंटू टू करेंगे, क्योंकि बीच वाले में तो कुछ करना ही नहीं है ना, इसमें तो कुछ अपने को करना ही नहीं है, ठीक है। तो फोर इंटू टू एट, तो ये माइनस, ठीक है, क्योंकि सब्ट्रैक्ट होता है। अब यहाँ पर प्लस के कैप लिखना होता है, मतलब फर्स्ट और लास्ट को प्लस, बीच वाले को माइनस, ओके। फिर अब इस लाइन को और इस लाइन को आप कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब इस लाइन को कुछ नहीं करेंगे। तो अब क्या बचा, सिर्फ ये थ्री रूट थ्री, तो आप लिखेंगे three root three minus four root three, ठीक है। तो यहाँ से I cap J cap K cap आपको सब कुछ यहाँ से मालूम हो जाएगा। तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन कितना आएगा, जीरो पॉइंट फाइव, तो zero point five root three I cap, ये पी क्रॉस क्यू हो गया, ओके। माइनस जे कैप में देखिए क्या आएगा, यहाँ से माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा, तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो zero point five J cap हो जाएगा। अब इधर से देखें हम लोग तो माइनस क्या आएगा, minus root three K cap हो जाएगा, ओके। ये मालूम हो गया। अब अगर हमें unit vector चाहिए तो इसका मैग्नीट्यूड भी तो निकालना पड़ेगा। तो किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, सभी का कोफिशिएंट का स्क्वायरिंग करके रूट के अंदर सम करना होता है, ठीक है। तो 0.5, तो 0.5 को मैं क्या लिखूंगा, वन बाई टू, तो ये रूट थ्री बाई टू का whole square plus zero point five को फिर वन बाई टू लिखना होगा आपको, जो जे कैप वाला कोफिशिएंट है, और ये फिर रूट थ्री का आपको यहाँ पर होल स्क्वायर करना होगा। तो ये रूट में आएगा यहाँ पर three by four plus one by four plus three, root three का मतलब स्क्वायरिंग करें थ्री आएगा। तो इन दोनों का एलसीएम लीजिए, सिर्फ इन दोनों का, ठीक है। तो एलसीएम देखें तो क्या आएगा, यहाँ से आएगा ये four by four plus three that is one, तो वन प्लस थ्री फोर, तो क्या आएगा यहाँ से आएगा टू, ओके। तो हम लोग को पी क्रॉस क्यू टू मालूम हो गया। तो अब यहाँ से अगर हमें unit vector चाहिए, जिसको मैंने आर कैप लिया था, यहाँ पे आर लिया था, R vector P cross Q को, तो मैं क्या लिखूंगा, P cross Q divided by magnitude of P cross Q. तो P vector cross Q vector लिख दीजिए, जो कि है zero point five root three I cap plus zero point five j cap minus root three k cap divided by जो भी मैग्नीट्यूड निकाला आपने टू, उसको टू को यहाँ पुट कर दीजिए, तो यही इसका आंसर होगा। ओके, तो इसका आंसर यही यहाँ पर मालूम होगा और यही पूछा है यहाँ पर, देखिए ये वाला चीज़ कि ये कितना होगा, है ना। अच्छा, यहाँ पर x पूछा है ना, तो इसको बोला है कि यहाँ पे वन बाई एक्स और root three i cap plus j cap minus two root three, है ना। तो अब यहाँ से हम लोग को ना थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, तो मैं, तो मैं ऐसा कर देता हूँ कि यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूँ इस इक्वेशन को, इस पूरे इक्वेशन को। तो टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करने पे क्या बन जाएगा, ये टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो zero point five into two one हो जाएगा ना, तो वन और ये रूट थ्री पहले से है तो रूट थ्री आई कैप हो जाएगा और ये रूट, ये हो जाएगा zero point five into two से मल्टीप्लाई किए तो वन और ये हो जाएगा टू रूट थ्री, क्योंकि मैंने टू से मल्टीप्लाई किया तो टू से मल्टीप्लाई किया तो टू से डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो ठीक है, तो डिवाइड करना पड़ेगा। तो जो नीचे में टू है ना उसको यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ वन बाई टू और टू से डिवाइड किए तो, तो ये वन बाई फोर हो जाएगा। तो यहाँ से after comparison x equal to क्या आएगा, फोर। तो यहाँ पर हम लोग आंसर क्या पुट करेंगे, आंसर बोलेंगे कि एक्स का जो वैल्यू होगा वो फोर हो जाएगा। ओके।